अस्सलाम वालेकुम, welcome to Delhi delicious kitchen. Aaj ham aapke sath share karenge mutton aloo gosht recipe. Mutton aloo gosht बनाने के लिए हमने सारा सामान तैयार करके आप देख सकते हैं। हम आपको बता देते हैं हमें क्या क्या सामान चाहिए। यहाँ पर हमने एक किलो मटन लिया है, जो कि चाप और सीने का गोश्त है, जो हमने धो के छन्ने में रखा हुआ है। यहाँ पर हमने तीन आलू लिए हैं, जिन्हें हमने छील लिया है। छील के हमने दो टुकड़े कर लिए हैं। उसके बाद हम पानी में डाल दिया ताकि काले ना पड़े। आधा कप हमने दही लिया है, दो हमने टमाटर लिए हैं, तीन हमने midium size के प्याज लिए जिन्हें हमने लंबाई में काट रखा है। डेढ़ सौ एम एल हमने सरसों का तेल लिया है। यहाँ पर हमारे खड़े गरम मसाले हैं। आधा चम्मच हमने जीरा लिया है, चार हरी इलायची हैं, पाँच से छः लौंग हैं, आठ से दस काली मिर्च हैं, एक जावित्री है, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का है। यहाँ पर हमारे मसाले, आधा छोटा चम्मच हमने हल्दी ली है, आधा चम्मच हमने नमक लिया है, डेढ़ छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है, दो चम्मच हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, तीन छोटे चम्मच धनिया पाउडर है, एक हमने बड़ी इलायची है जिसका हमने पाउडर बना रखा है। ये हमारे कुछ पत्ते धनिया के, तीन से चार हरी हरी मिर्चें हैं। गैस पे हम कुकर रखेंगे। कुकर में हम अपना सरसों का तेल डाल देंगे। तेल को हम तब तक गर्म करना तब तक भाप ना आने लगे। आप डालडा में बना सकते हैं, रिफाइंड ऑयल में बना सकते हैं, घी में बना सकते हैं, ये आपको भी डिपेंड करता है। ये देखिए तेल हमारा गर्म हो गया। अब अपने प्याज ऐड कर देंगे। प्याज़ों को हमें फ्राई करना है तब तक इनका कलर चेंज हो जाए। ये देखिए प्याज हमारे फ्राई हो गई हैं। अब यहाँ पर हम दो प्याज के करीब निकाल लेंगे। प्लेट में हमने टिश्यू पेपर लगा लिया है ताकि इसमें एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाएगा टिश्यू पेपर पर। इन्हें हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर हम लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। इसे एक मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए लहसुन अदरक का पेस्ट भुन गया। अब यहाँ पर अपना गोश्त ऐड कर देंगे। अब अपना गोश्त को हमें अच्छे से भुनाई करनी है। तब तक भुनाई करनी है तब तक इसमें से तेल नज़र आने लगे और इसका कलर चेंज हो जाए।
ये देखिए गोश्त हमारा भुन गया। अब यहाँ पर अपने साबुत मसाले डाल देंगे। इन्हें भून लेंगे एक मिनट के लिए अपने गोश्त के साथ। ये देखिए गोश्त हमारा भुन गया, कलर चेंज हो गया है, तेल छोड़ने लगा है। अब यहाँ पर अपने मसाले ऐड कर देंगे। नमक डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, धनिया पाउडर डालेंगे, हल्दी डालेंगे। अच्छे से मिक्स कर देंगे और अपने मसालों को भून लेंगे। थोड़ा सा हम पानी डाल देंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से भुन जाए। ये देखिए गोश्त हमारा भुन गया है। यहाँ पर अपने टमाटर डालेंगे जिनके हमने छोटे छोटे टुकड़े कर रखे हैं, और यहाँ पर अपने दही भी डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे। दही डालने के बाद हमें चलाते रहना है तब तक उबाल ना आने लगे, ताकि हमारा दही ना फटे। ये देखिए गोश्त हमारा उबलने लगा। यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डाल देंगे अपने दही की कटोरी को खंगाल कर। अब यहाँ पर हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे। तकरीबन तीन सीटी लगा लेंगे अपने गोश्त को गलने के लिए। ये देखिए तीन सीटी लगने के बाद हमने गैस को छोड़ दिया था कुकर में ही। उसके बाद हमने ढक्कन खोला है। अब हम फिर से गैस को चला देंगे और जो इसमें थोड़ा बहुत पानी बचा है इसे हम अच्छी तरीके से तेज़ आंच पर पका लेंगे। ये देखिए गोश्त हमारा भुन गया अच्छी तरीके से। यहाँ पर हमने दो प्याज रखे थे, इन्हें हमने मिक्सी में डालकर दरदरा सा पीस लिया है। इन्हें भी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पर अपने आलू भी डालेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे दो मिनट के लिए। अपने गोश्त और आलू को भून लेंगे।
ये देखिए गोश्त हमारा भुन गया अच्छी तरीके से, तेल छोड़ने लगा है। आप मसाला भी देख सकते हैं कितने अच्छी तरीके से भुन गया है। अब यहाँ पर हम तीन सौ एम एल पानी डालेंगे। पानी आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। और ये हरी मिर्चें हैं दो तीन, इन्हें भी डाल देंगे। पानी आप अपने हिसाब से जितना आपको शोरबा रखना है, पतला रखना है, गाढ़ा रखना है। ये देखिए पानी हमने डाल दिया। अब यहाँ पर हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे, दो सीटी और लगा लेंगे। ये देखिए कुकर में दो सीटी आने के बाद हमने गैस को कुकर में छोड़ दिया था, तब सारी गैस निकल गई है कुकर की। तब उसके बाद में ढक्कन खोला, आप देख सकते हैं गोश्त हमारा पक्का तैयार हो गया है। आपको हम दिखा देते हैं, आलू भी गल गए हमारे, और अपनी बोटी भी दिखा देते हैं कितनी अच्छे से गल गई है। ये देखिए अब यहाँ पर हरा धनिया ऐड कर देंगे, थोड़ी सी लंबाई में कटी हुई अदरक डालेंगे। यहाँ पर हमने एक बड़ी इलायची ली थी जिसके हमने दाने निकाल कर इमाम दस्ते में कूट लिया था, इसे भी डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। अब अपने गोश्त को हम सर्व करेंगे। हमारी रेसिपी आपको पसंद आए तो अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा मैं कमेंट बॉक्स में लिखकर, ताकि हमारा हौसला अफजाई हो आपके कमेंट करने से। ये देखिए गोश्त हमने सर्व कर दिया है। अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।